Friends, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स की क्वेरीज थी कि neet पीजी 2021 की काउंसलिंग का शेड्यूल आ चुका है, लेकिन neet ug 2021 की काउंसलिंग का शेड्यूल अभी नहीं आया है। neet पीजी 2021 के काउंसलिंग शेड्यूल में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं इस बार। हालांकि अगर आप पिछले साल देखेंगे तो neet ug neet पीजी की काउंसलिंग का शेड्यूल लगभग एक जैसा होता था, लेकिन इस बार काफ़ी चेंजेस हुए हैं। कुछ कैंडिडेट्स मुझसे पूछ रहे थे कि सर क्या State Quota में इस बार राउंड चार की काउंसलिंग हो सकती है, चार राउंड की काउंसलिंग हो सकती है? जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, जब ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग लेट हो रही थी, State Quota से आ, पहले नहीं हो रही थी, तभी मैंने कहा था कि इस बार काउंसलिंग शेड्यूल चेंज हो सकता है, क्योंकि डेट्स ओवरलैप नहीं होनी चाहिए State Quota से ऑल इंडिया कोटा की, क्योंकि अगर ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग से State Quota की डेट ओवरलैप होगी तो बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो ऑल इंडिया कोटा से रिपोर्टिंग करने जाते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करने जाते हैं, उनका डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाता है, तो वो कैसे करेंगे? क्योंकि सेम अगर शेड्यूल State Quota का भी रहेगा, सेम ऑल इंडिया कोटा का भी रहेगा, तो इससे प्रॉब्लम हो जाएगी। तो यहाँ पर अगर हम मैं बात करूँ तो पीजी कोटा में, पीजी में इस बार ऐसा किया हुआ है कि just all India quota round one के बाद all India state quota round one रखा है शेड्यूल, उसके बाद रिपोर्टिंग के बाद, ज्वाइनिंग के बाद ऑल इंडिया कोटा वन के बाद State Quota वन की ज्वाइनिंग की हुई, उसके बाद फिर स्टार्ट किया हुआ ऑल इंडिया कोटा का राउंड टू, फिर इसी तरह से State Quota राउंड टू, फिर State quota round two complete हो जा रहा है तो फिर यहाँ पे ज्वाइनिंग, फिर State Quota की ज्वाइनिंग। तो इस तरह से शेड्यूल रखा हुआ है, चार राउंड का शेड्यूल बांट दिया गया है। एनएमसी ने एक नोटिस जारी किया हुआ है जिससे कि ये पूरा शेड्यूल जारी किया गया है। हालांकि इससे बहुत अच्छा फ़ायदा होगा। ये पॉसिबिलिटीज़ यूजी में भी हो सकती हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या है कि मैक्सिमम स्टेट ने रजिस्ट्रेशन करा लिया लेकिन काउंसलिंग शेड्यूल अभी नहीं जारी किया हुआ है, तो मे बी एनएमसी प्लानिंग कर सकता है। कुछ स्टेट ने जस्ट लाइक मध्य प्रदेश ने अपना राउंड वन का शेड्यूल जारी कर रखा है, लेकिन वो चेंजेस हो सकते हैं अगर एनएमसी चाहेगा तो यहाँ पर भी यूजी के केस में भी, क्योंकि काउंसलिंग बहुत ज़्यादा डिले हो चुकी है, तो अब स्टेट अपने हिसाब से काउंसलिंग नहीं करा सकता है, उसको भी डायरेक्शन की ज़रूरत होगी कि कब आप किस राउंड का शेड्यूल रखें जिससे कि हमारे शेड्यूल से मैच ना कर सके वो, वरना प्रॉब्लम हो सकती है। जैसा कि मैंने पहले भी आपसे बता रखा है, एक दो महीने पहले मैंने वीडियोस में बताया था कि कुछ ऐसा हो सकता है कि दोनों की काउंसलिंग में सामंजस्य होना चाहिए। तो क्या है वो नोटिस और किस तरह से काउंसलिंग शेड्यूल रखा है, किस तरह से यूजी का भी शेड्यूल आ सकता है, और इससे बेनिफिट ही होगा, इससे बेनिफिट होगा क्योंकि यहाँ पर एमसीसी का इस बार उद्देश्य रहेगा कि राउंड फोर तक कोई सीट वैकेंट ना जाए, उसके लिए दोनों काउंसलिंग का पैरेलल चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा कि मैं पहले भी कह रहा था कि पैरेलल चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो पैरेलली शेड्यूल किया हुआ है। क्या है शेड्यूल, चलिए देख लेते हैं, और कोई डाउट हो तो ज़रूर बताइएगा। और इस तरह से मोस्ट प्रॉब्ली टेंटेटिवली इस तरह से यूजी का भी हो सकता है। अभी मैं इसके बारे में पूरी तरह से कंफर्म नहीं हूँ, ऑफिशियल इंफॉर्मेशन आएगी तभी होगा। हालांकि चेंजेस ये इसलिए किए गए हैं कि राउंड फोर की सीटें वैकेंट ना जाएं। तो चलिए देख लेते हैं क्या है वो शेड्यूल और किस तरह से यूजी में भी आपको बेनिफिट मिल सकता है इससे, खासकर State Quota में भी इससे बेनिफिट मिलेगा और All India Quota में बेनिफिट मिलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि राउंड फोर की काउंसलिंग के बाद अगर सीटें वैकेंट होती हैं या किसी भी तरह से, तो फिर वो जाएंगी कहाँ पे, State Quota में या फिर All India Quota में। इसलिए यहाँ पे इस तरह का शेड्यूल रखा हुआ है। तो चलिए देख लेते हैं क्या है वो नोटिस।
फ्रेंड्स, एनएमसी ने एक काउंसलिंग शेड्यूल से रिलेटेड एक लेटर जारी किया है। बेसिकली ये जो लेटर है वो पीजी काउंसलिंग से रिलेटेड है, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैं पहले भी आपसे बोल रहा था कि इसके बेस पे कुछ कैंडिडेट्स मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि क्या इस तरह का शेड्यूल यूजी में भी लागू हो सकता है। जैसा कि आपको पता है कि State Quota की काउंसलिंग चाहे यूजी की हो या पीजी की हो, दोनों ही डिले हो गई थी। यूजी में बहुत सारे स्टेट ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, मैक्सिमम स्टेट ने रजिस्ट्रेशन करवा लिया है, ठीक है। बहुत सारे स्टेट ने अभी रजिस्ट्रेशन भी नहीं करवाए। कुछ स्टेट ने, एमपी लाइक स्टेट ने अपना राउंड वन का शेड्यूल भी जारी कर दिया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो एनएमसी ने एक नोटिस जारी किया हुआ है पीजी के लिए, वो बेसिकली क्योंकि काउंसलिंग की डेट एक दूसरे से ओवरलैप ना हो इसलिए गैप दिया गया है हर काउंसलिंग के बीच में, चाहे वो round round one All India Quota हो या राउंड वन State Quota हो। तो यहाँ पे देख लीजिए, I am directed to refer the subject matter mention above. In this regard it is mentioned that the schedule of NEET PG counselling for the academic year 2021 to be conducted by MCC or DGHS and the state PG counselling to be conducted by respective state counseling authority has been prepared. Copy for both schedule, ठीक है, दोनों का शेड्यूल का यहाँ पे कॉपी है, ठीक है, which is approved by the competent authority. The state counseling of PG counseling is being forwarded to you and it's requested that the same may be uploaded on NMC website for further ठीक है, ये यहाँ पे पूरा बताया हुआ है क्योंकि काउंसलिंग दोनों की ओवरलैप ना हो, इसलिए यहाँ पे कुछ इस तरह से शेड्यूल डाला हुआ है। और कुछ कैंडिडेट्स मुझसे पूछ रहे थे कि चार राउंड की काउंसलिंग हो सकती है, पॉसिबिलिटीज़ है क्योंकि एक साथ रखने के लिए जैसे यहाँ पे देखिए कि फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग है ऑल इंडिया कोटा की के लिए वो ट्वेल्थ ऑफ जनवरी से ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक है, ठीक है। उसके बाद गैप दिया गया है, ठीक है। स्टेट कोटा की काउंसलिंग आ गई वो ट्वेंटी ऑफ जनवरी से जस्ट इसके बाद, ठीक है, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ फरवरी, उसके बाद फिर last date of joining twenty eight January और सेकेंड फरवरी, ठीक है। तो दोनों के बीच में चाहे ये स्टेट कोटा ये ऑल इंडिया कोटा दोनों के बीच में गैप है, ठीक है। इसी तरह से आप राउंड टू में देखेंगे तो सेकेंड फरवरी के बाद थर्ड फरवरी, थर्ड फरवरी से एलेवेंथ फरवरी, फिर टेंथ फरवरी से फिफ्टींथ फरवरी स्टेट कोटा काउंसलिंग, फिर last date of joining nineteen February और ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी। तो स्टेट कोटा और ऑल इंडिया कोटा दोनों के बीच में गैप दिया हुआ है, ठीक है, जिससे कि ओवरलैप ना हो शेड्यूल। जैसे कि मैंने कहा था पहले भी कि काउंसलिंग का इस तरह से शेड्यूल रखना पड़ेगा कि state quota all India quota से ओवरलैप ना हो, क्योंकि काउंसलिंग ऑलरेडी डिले हो चुकी है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स को यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना होता है, ज्वाइनिंग करनी होती है। तो एक अच्छाई भी है कि कम से कम यहाँ पे एक जैसे मॉपअप राउंड में है, ठीक है, ये दोनों का शेड्यूल एक दूसरे से ओवरलैप नहीं कर रहा है। जस्ट ऑल इंडिया कोटा के बाद state quota, just all India quota के बाद स्टेट कोटा की ज्वाइनिंग, ठीक है। तो ये कहने का सीधा सीधा मतलब ये कि इसमें ऐसा ना हो कि कहीं से भी कोई सीट वैकेंट रह जाए। जैसा कि मैंने भी कहा था कि राउंड फोर तक की काउंसलिंग होगी इस बार, फोर राउंड की काउंसलिंग होगी AIQ में भी, ठीक है। तो जिससे कि ये पता चल सके कि राउंड फोर तक कोई भी सीट वैकेंट न रहे, तो हो सकता है इसकी बेसिस पे ये प्लान बनाया गया हो कि स्टेट कोटा और ऑल इंडिया कोटा दोनों पैरेलल चलेंगी। तो होपफुली इस तरह का शेड्यूल आपको देखने को मिल सकता है। और एक डाउट और था बच्चों का कि यहाँ पे इस बार नया सेक्शन डाला हुआ है, हालांकि ये पीजी का है, verification of internal candidates by the respective university और इंस्टीट्यूट, ठीक है। ये दो दिन का शेड्यूल है। तो इसमें बच्चे पूछ रहे थे कि जैसे इंटरनल कैंडिडेट्स होते हैं एएमयू के, डीयू के, तो इनका इंटरनल वेरिफिकेशन होगा, तो हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि ऑनलाइन वेरिफिकेशन हो जाए जो आपकी एलिजिबिलिटी है इंटरनल कैंडिडेट्स की, उसको चेक करने के लिए। और बाकी रिपोर्टिंग आपकी वैसे ही होगी जैसे पहली होती थी। तो कहने का मतलब ये है कि स्टेट कोटा और ऑल इंडिया कोटा दोनों की पैरेलल काउंसलिंग चल सकती है। स्टेट कोटा में भी जैसे इस बार चार राउंड की काउंसलिंग दे रखी है, तो मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि यूजी में भी ऐसा करें, क्योंकि मेनली उद्देश्य ये है कि राउंड फोर तक सीटों को वैकेंट ना रखा जाए, ऑल इंडिया कोटा से ही उनकी फिलिंग हो, इसलिए यहाँ पे चार राउंड की काउंसलिंग पॉसिबिलिटी यूजी में भी हो सकती है। तो ये आ, क्योंकि इस बार पीजी का भी शेड्यूल पहले यूजी के शेड्यूल से मैच करता था लगभग, चाहे ऑल इंडिया कोटा का हो या State Quota का हो, लेकिन इस बार चेंजेस यहाँ पे लाए गए हैं। तो क्या इस चेंज के बेसिस पे यूजी का भी हो सकता है, ये तो हमें देखने पे पता चलेगा, लेकिन पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी हैं, देख लेते क्या होता है।